हेलो दोस्तों, welcome to DSD cars. और भाई आज के वीडियो में आप लोगों के सामने है Hyundai की तरफ से आने वाली एक प्रीमियम एसयूवी जो कि top 10 best selling cars की लिस्ट में आपको अक्सर दिखती है। और साथ ही साथ Creta black color में, ओए होए होए क्या बात है यार, क्या जबरदस्त लुक आपको मिलती है। गाड़ी को देखकर ही ऐसा लगता है कि यार गाड़ी हो तो भाई ऐसी हो, क्योंकि वाकई में यार जबरदस्त लुक है Creta के और Black कलर में और भी ज्यादा निखर के ये गाड़ी आती है। और ये आपके सामने Hyundai Creta 2022 का SX executive variant है। अब एग्जीक्यूटिव वेरिएंट में क्या कुछ अलग है क्या नहीं है, वो सारी बातें आज के वीडियो में करने वाले हैं। तो सबसे पहले तो आपको जो एलईडी डीआरएल्स है वो मिल जाते हैं, trio beam automatic LED headlamps आपको मिलते हैं। नीचे आपको मिलता है फोग लैंप और उसी के पास में टर्न इंडिकेटर प्लेस किया गया है। फ्रंट में जो सिल्वर कलर की स्किड प्लेट है वो आपको मिल जाती है। क्रोम फिनिश के सराउंडिंग के साथ में जो फ्रंट ग्रिल है वो आपको मिलती है और सिल्वरी स्टोन आपको यहाँ भी मिलती है Black कलर के साथ में, जो कि देखने में काफी बढ़िया लुक और प्रीमियम लुक आपको भाई दे सकती है। तो गाड़ी का फ्रंट लुक यार वाकई में अट्रैक्टिव है, काफी एग्रेसिव लुक देता है और इसीलिए ये गाड़ी इतनी बिकती है। फ्रंट और साइड का जो कंबाइंड लुक है वो भी यहां से आप देख सकते हैं कि साइड से देखने पे कैसी क्या गाड़ी लगती है। साइड में चलें तो सिल्वर फिनिश के साथ में जो 17 इंच के एलॉयज हैं वो आपको मिल जाते हैं। यहाँ पे Black कलर की बॉडी किट का यूज किया गया है, डोर सिल क्लेडिंग आपको मिल जाती है, सिल्वर गार्निश भी मिलती है। एबीएस ईबीडी के साथ में रियर में डिस्क और फ्रंट में भी आपको डिस्क ब्रेक्स मिलते हैं, यानी कि ब्रेकिंग के मामले में भाई जबरदस्त एसयूवी है। बॉडी कलर में ही ओआरवीएम्स मिलते हैं और उन्हीं के ऊपर पतले से एलईडी टर्न इंडिकेटर्स प्लेस किए गए हैं। और यहाँ ए पिलर से लेके बिल्कुल पीछे तक सी पिलर तक जो सिल्वर फिनिश है वो आपको मिलती है। सिल्वर फिनिश में ही रूफ रेल्स आपको मिल रही है, बॉडी कलर में डोर हैंडल्स मिलते हैं। रियर और साइड का जो कंबाइंड लुक है वो यहाँ से आप देखिए कि कितना जबरदस्त लगता है। एलईडी में ही टेल लैंप्स आपको मिलते हैं और जो टेल लैंप का डिजाइन है वो भी कहीं ना कहीं हेडलाइट से मिलता जुलता आपको यहाँ पे लगता है। रिफ्लेक्टर्स और बैक गियर की जो लाइट है वो आपको नीचे मिलती है। पार्किंग सेंसर्स नीचे बम्पर पे प्लेस किए गए हैं और पीछे भी स्टाइलिश सिल्वर कलर की जो स्किड प्लेट है वो आपको मिल जाती है और रिवर्स कैमरा यहाँ पे नंबर प्लेट के बिल्कुल ऊपर आपको मिलता है। और यहाँ सेंटर में आपको मिलता है हाई माउंट स्टॉप लैंप, सब गाड़ियों में ऊपर मिलता है लेकिन यहाँ पे इसी जगह पे भाई ये प्लेस किया गया है। Rear wiper, rear defogger, rear spoiler और शार्क फिन एंटीना आपको भाई गाड़ी में मिल जाता है। तो जो रियर लुक है वो भी भाई देखने में अच्छी खासी यहाँ पे लगती है Creta की। रिमोट कंट्रोल चाबी आपको मिल जाती है lock, unlock, engine start stop और बूट अनलॉक बटन के साथ में। और दोनों ही चाबियां आपको भाई रिमोट कंट्रोल मिलती है। चाबी मैंने यहाँ पे निकाली हुई है। रिक्वेस्टिंग सेंसर आपको डोर पे मिल जाता है। ऑटो फोल्डेबल ओआरवीएम्स आपको मिल जाते हैं और pedal lamp with welcoming feature भी आपको इस गाड़ी में मिल जाता है। दरवाजे पे आपको डुअल टोन में जो इंटीरियर है वो मिलता है और दरवाजा ही क्या भाई पूरी गाड़ी में आपको डुअल टोन में ही इंटीरियर मिलता है। सिल्वर फिनिश में डोर हैंडल्स दिए गए हैं, चारों ही पावर विंडोज मिलती है, पावर एडजस्टेबल और ऑटो फोल्डेबल ओआरवीएम।
आपको गाड़ी में मिल जाते हैं। Driver window one touch up और वन टच डाउन फ़ंक्शन के साथ में आपको मिलती है। स्पीकर, बोतल होल्डर और छोटा मोटा सामान रखने की जो जगह है वो भाई दरवाजे में आपको मिल जाती है। ड्राइवर सीट की हाइट एडजस्ट करने का जो ऑप्शन है वो मिल जाता है। बैक रेस्ट एडजस्ट कर सकते हैं आप, सीट आगे पीछे कर सकते हैं। फैब्रिक में ही जो सीट है वो आपको मिलती है और काफी भारी भरकम जो सीट है वो आपको मिलती है, ग्रिपेबल सीट्स, एडजस्टेबल हेडरेस्ट के साथ में। और भाई ये है इस गाड़ी का डैशबोर्ड, तो डुअल टोन के साथ में जो डैशबोर्ड है वो आपको मिलता है और देखने में भाई काफी बढ़िया लुक आप इसको कह सकते हैं। ड्राइवर के राइट साइड में इंजन स्टार्ट स्टॉप का बटन दिया गया है, ईएसपी का कंट्रोल दिया गया और लाइट के कंट्रोल्स मिलते हैं। क्रोम फिनिश के साथ में एसी वेंट्स आपको मिलते हैं। और भाई ये है इस गाड़ी का MID meter, semi digital MID meter आपको मिलता है, स्पीडोमीटर, आरपीएम मीटर, टेम्परेचर और जो फ्यूल है वो आपको एनालॉग दिखता है। उसके अलावा बाकी की सभी इंफॉर्मेशन सेंटर में आपको डिजिटली दिख जाती है। टायर प्रेशर मॉनिटर का सिस्टम भी आपको भाई गाड़ी में मिल जाता है। और स्टीयरिंग पे राइट साइड में जो बटन दिया हुआ है उससे आप एमआईडी की जो सारी डिटेल्स हैं वो भाई आसानी से चेक कर सकते हैं और अपने अकॉर्डिंग भाई सेट कर सकते हैं। स्टीयरिंग की बात करें तो स्टीयरिंग पे आपको साउंड कंट्रोल्स, टेलीफोनिक कंट्रोल्स मिल जाते हैं और क्रूज कंट्रोल भी भाई गाड़ी में आपको यहाँ पे दिए गए हैं। सिल्वर फिनिश के साथ में leather covered D cut shape steering आपको मिल जाता है और ड्यूअल एयरबैग के साथ में ही ये गाड़ी आपको मिलती है। स्टीयरिंग को आप भाई टिल्ट एडजस्ट कर सकते हैं, टेलीस्कोपिक एडजस्टमेंट का कोई भी ऑप्शन आपको इस गाड़ी में नहीं मिलता है। सेंटर कंसोल पे चलें तो कोई भी म्यूजिक सिस्टम आपको नहीं मिलता है। और ये देख के भाई मैं भी चौंक गया था कि यहाँ पे बिल्कुल खाली पार्ट आपको दिया गया है ताकि आप बाहर से या कंपनी फिटेड म्यूजिक सिस्टम यहाँ पे लगा सकते हैं, क्योंकि जो पार्ट वगैरह की शॉर्टेज है उसके चलते शायद ये डिसीजन कंपनी ने लिया है। ऑटो क्लाइमेट कंट्रोल आपको मिल जाता है और सब कुछ जो है वो आपको डिजिटल यहाँ सेंटर डिस्प्ले में दिखता है। 12 वोल्ट का एसेसरी आउटलेट, यूएसबी पॉइंट और जो फास्ट चार्जिंग का पॉइंट है वो भी आपको मिल जाता है। और भाई वायरलेस फोन चार्जर भी आपको इस गाड़ी में मिल रहा है। सिक्स स्पीड मैनुअल ट्रांसमिशन के साथ में ये गाड़ी आती है और गियर नोब की जो लुक है वो यार वाकई में जबरदस्त लगती है यार। दो कप होल्डर्स दिए गए हैं और सेंटर आर्मरेस्ट आपको मिल जाता है स्टोरेज के साथ में। कूल्ड ग्लोबॉक्स कंपार्टमेंट भी आपको Creta के एसएक्स एग्जीक्यूटिव वेरिएंट में मिल रहा है। Manually adjustable day night IRVM मिल जाता है, सनग्लास होल्डर और जो कैबिन लाइट वगैरह है वो भी भाई आपको गाड़ी में मिल जाती है। वैनिटी मिरर केवल को ड्राइवर वाले सनवाइजर पे ही आपको मिलेगा, ड्राइवर वाले सनवाइजर पे नहीं मिलेगा। फोल्डेबल ग्रैब हैंडल्स मिलते हैं और भाई बड़ी सी पैनोरामिक सनरूफ भी आपको गाड़ी में मिल जाती है। ये यहाँ से आप देख सकते हैं, एक बार खोल के भी आपको दिखा देता हूँ। तो वन टच ओपन और वन टच क्लोज फंक्शन के साथ में ये जो पैनोरामिक सनरूफ है वो आपको Creta में मिलती है और वाकई में ये Creta की खूबसूरती में चार चाँद लगाती है। अगर आप भी अपनी गाड़ी में बंद बंद सा महसूस कर रहे हैं, सफोकेटेड महसूस कर रहे हैं, तो भाई ये कवर खाली हटा दीजिए और ऊपर का जो नज़ारा है वो अगर आप देखेंगे तो दिल खुश हो जाएगा। इसीलिए पैनोरामिक सनरूफ का जो कल्चर है वो आज की डेट में बढ़ता जा रहा है और आगे जाली मिलती है जो कि सनरूफ के आते ही भाई नीचे हो जाती है ताकि धूल मिट्टी पत्ते वगैरह आपकी गाड़ी में ना गिरें।
अगर आपकी सनरूफ खुली हुई हो तो। बहुत ज़्यादा हैवी ये मटेरियल नहीं है, हल्का ही पर्दा टाइप आपको यहाँ सनरूफ के नीचे मिलता है। तो ये था इस गाड़ी का फ्रंट कैबिन। अब चलते हैं रियर में। तो रियर दरवाजे पे भी डुअल टोन में जो इंटीरियर है वो आपको मिलता है। सिल्वर फिनिश में डोर हैंडल्स, पावर विंडो का कंट्रोल, स्पीकर और बोतल होल्डर आपको मिल जाते हैं और रियर सनसेड कर्टेन्स भी आपको गाड़ी में मिल रहे हैं। और ये है गाड़ी की रियर सिटिंग। तो रियर सिटिंग देखने में यार लाजवाब लगती है भाई। एडजस्टेबल हेडरेस्ट विद कुशंस आपको यहाँ पे मिल रहे हैं इस वेरिएंट में। सिक्सटी फोर्टी की स्प्लिट सीट आपको मिलती है, रियर पार्सल ट्रे मिल रही है, centre armrest with cup holder आपको भाई गाड़ी में मिल जाता है। स्पेस की बात करें तो स्पेस की तो भरमार आप Creta में मान सकते हैं यार, छह फीट हाइट है, उसके बाद भी पैरों के आगे इतना स्पेस है। लेग रूम, थाई सपोर्ट सब जबरदस्त आपको मिलता है। पीछे फोन होल्डर और जो यूएसबी चार्जिंग पॉइंट है वो आपको मिल जाता है। रियर एसी वेंट्स आपको इस गाड़ी में मिल रहे हैं। तो बिना म्यूजिक सिस्टम के पीछे की सीट पे बैठने के बाद जो डैशबोर्ड की लुक है वो आपको भाई कुछ इस तरह की दिखाई देती है। अब बात कर लेते हैं गाड़ी के बूट के बारे में। तो रिक्वेस्टिंग सेंसर के साथ में इस गाड़ी में आपको बूट मिलता है। 433 लीटर का बड़ा सा बूट स्पेस आपको यहाँ पे मिल जाता है और child seat anchor mount points मिल जाते हैं। लाइट पीछे मिल जाती है, हैंगिंग हुक दिया गया है और स्पेस भी आपको साइडों में मिलता है। और यहाँ बूट फ्लोर के नीचे आपको मिलता है 16 इंच का स्पेयर व्हील जो कि ब्लैक कलर का स्टील रिम है और बाकी के एलॉय व्हील से भाई अलग आपको मिलता है। और सीटों को फोल्ड करने के बाद पूरा का पूरा जो बेड है वो आप गाड़ी में भाई बना सकते हैं। इंजन की बात करें तो Hyundai Creta के डीजल वेरिएंट में चौदह सौ तिरानवे सीसी, एक सौ तेरह B H P, दो सौ पचास एन एम टॉर्क और 21 किलोमीटर पर लीटर की माइलेज के साथ में four cylinder 1.5 litre U two C R D I turbo charge diesel engine आपको मिलता है, जो कि भाई जबरदस्त पावर Creta को दे देता है। बोनट में जो डैम्पिंग है वो भी आपको मिल जाती है और बड़ा बोनट होने की वजह से यार काफी भारी बोनट Creta का है। अब बात कर लेते हैं प्राइसिंग की। तो Hyundai Creta S X executive diesel variant की जो एक शोरूम कीमत है वो है चौदह लाख पचपन हजार रुपए और ऑन रोड ये गाड़ी आपको पड़ती है लगभग सत्रह लाख तीस हजार रुपए की। तो अगर आप भी एक फीचर लोडेड प्रीमियम एसयूवी लेना चाहते हैं तो भाई Hyundai Creta की तरफ जा सकते हैं। काफी बढ़िया लुक्स और फीचर्स के साथ में Creta आपको मिलती है। तो सही से डिसीजन लें, कौन सी गाड़ी आपके लिए ज़्यादा वैल्यू फॉर मनी हो सकती है, सही साबित हो सकती है, वो आप अच्छे से चेक कर लें, उसके बाद ही गाड़ी खरीदें। Hyundai Creta black colour में भाई ज़बरदस्त लुक देती है और वाकई में सही है कि देखते ही ऐसा लगता है कि यार गाड़ी हो तो भाई Hyundai Creta जैसी हो। तो यही था आज का वीडियो। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो भाई प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर देना और मुझे अपना सपोर्ट देते रहना। वीडियो को एंड तक देखने के लिए thank you दोस्तों।